हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं आपको Haloalkanes और we can say alkyl halide के बारे में बताऊंगा भाई, ठीक हो गया। सबसे पहले, सबसे पहले देखते हैं कि Haloalkanes और Alkyl halide जिसको हम बोलते हैं वो होते क्या हैं। देखो भाई, Haloalkanes का मतलब क्या होता है, हेलो का मतलब क्या होता है, हेलोजन, समझ आया, और उसके पीछे लगा हुआ है एल्केन्स, यानी कि एल्केन का मतलब हाइड्रोकार्बन है भाई, यानी कि हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन, ठीक हो गया भाई। तो Haloalkane हुए क्या भाई, Haloalkane हुए हाइड्रोकार्बन के डेरिवेटिव। क्या हुए भाई, हाइड्रोकार्बन के डेरिवेटिव, हाइड्रोकार्बन के क्या हुए भाई, डेरिवेटिव हो गए, ठीक हो गया। तो Haloalkanes जो मैंने आपको बताया हाइड्रोकार्बन्स के डेरिवेटिव है, हमें उनके बारे में पढ़ना है भाई कि ये हाइड्रोकार्बन्स के डेरिवेटिव क्या-क्या करते हैं, किस टाइप की रिएक्शन शो करते हैं, क्या इनकी प्रॉपर्टीज है, इनके बारे में पढ़ना है भाई, समझ आया। तो देखो भाई, let us suppose मेरे पास एक हाइड्रोकार्बन है मीथेन सी एच फोर, ठीक हो गया, ठीक है। मैं इसको इस तरह से भी लिख सकता हूं, क्या लिख सकता हूं, सी एच थ्री और एक एच यूं कर दिया बाहर की तरफ को, ठीक हो गया। अब मैंने क्या कर दिया, ये जो एच बाहर की तरफ को खींचा हुआ है ना उसको निकाल दिया और उसकी जगह पे एक हेलोजन क्या कर दिया, ऐड कर दिया है, ठीक हो गया। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा सी एच थ्री, ठीक हो गया, और क्या बन जाएगा एक्स। तो ये जो सी एच थ्री एक्स बना इसको क्या बोलता है, Haloalkane. क्या बोलता है, Haloalkane, या क्या बोल सकता है, Alkyl halide. दोनों एक ही बात है भाई, दोनों एक ही बात है। तो याद रखना, नॉर्मल क्या किया, ये तो एल्काइल ग्रुप है जिसको मैं किससे रिप्रेजेंट करता हूं, आर से रिप्रेजेंट करता हूं, ठीक हो गया। और ये एच मेरा हाइड्रोजन हुआ। मैंने क्या कहा, मैंने इसमें एक हाइड्रोजन हटा दिया और उसकी जगह क्या रख दिया, हेलोजन रख दिया। हेलोजन का मतलब वो फ्लोरीन भी हो सकता है, क्लोरीन भी हो सकता है, ब्रोमीन भी हो सकता है, और क्या भी हो सकता है, आयोडीन भी हो सकता है, ठीक हो गया। ये मैंने इसमें ऐड कर दिया है, तो मेरा क्या बना, आर एक्स। ये जो आर एक्स है उसी को मैंने Alkyl halide या Haloalkane बोला है। क्या बोला है, Haloalkane बोला है, ठीक हो गया भाई। देखो भाई, अगर कोई आपसे पूछता है general representation of haloalkane क्या है, ठीक हो गया, तो जो general representation of haloalkane होता है उसको क्या करते हैं, आर एक्स लिखते हैं, समाया। ये हो गया तुम्हारा Haloalkane का जनरल रिप्रेजेंटेशन, जहां पे एक्स जो है वो क्या है, फ्लोरीन भी हो सकता है, क्लोरीन भी हो सकता है, ब्रोमीन भी हो सकता है, और क्या भी हो सकता है भाई, आयोडीन भी हो सकता है, ठीक हो गया। तो ये जनरल आइडिया मैंने दिया कि Haloalkanes और Alkyl halide होते क्या है, समाया। और इसके बाद जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई कि इनका क्लासिफिकेशन क्या है, इनको किस तरह से क्लासिफाई किया जाता है, ठीक हो गया। तो देखते हैं भाई इनका क्लासिफिकेशन।
देखो भाई, जो सबसे पहला classification है, सबसे पहला classification समझ आया, वो है on the base of halogen atom, on the base of, base of number of halogen atom लिख लेता हूं, number of halogen atom, halogen atom. दूसरा जो है, दूसरा classification होता है डिग्री ऑफ कार्बन एटम। क्या आएगा? Degree of carbon atom, degree of C atom लिख देता हूं, कार्बन एटम, ठीक हो गया। अगला जो classification है वो बेस्ड है हाइब्रिडाइजेशन पे। किस पे बेस्ड है भाई? हाइब्रिडाइजेशन पे बेस्ड है, हाइब्रिडाइजेशन पे, ठीक हो गया। ये तो मैंने बता दिया classification of Alkyl halide. बहुत ध्यान से रखना भाई, बहुत इंपॉर्टेंट भी है और बहुत इंटरेस्टिंग भी है। ऑर्गेनिक इस तरह से पढ़ोगे ना तो एक अलग ही इंटरेस्ट जग जाएगा भाई। देखो देखो, पहले बोला on the base of number of halogen atom, समझ आया? अगर मैंने बोला कि मेरे पास जो कंपाउंड है उसमें वन हेलोजन एटम है, क्या है? वन हेलोजन एटम, समझ रहे हो, वन हेलोजन एटम है, तो उसको बोलेंगे मोनोहेलाइड बोल सकते हैं, मोनोहेलाइड या मोनोहेलोएल्केन भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? मोनोहेलोएल्केन, ठीक है। अगर, अगर दो हेलोजन एटम हुए, क्या हुआ? दो हेलोजन एटम हुए, दो हेलोजन एटम हुए, समझ आया? तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं डाई हेलाइड, डाई हेलाइड, या तुम क्या भी बोल सकते हो, di halo alkane, di halo alkane. देखो भाई, यहां पर से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बाहर निकल के आती है भाई, समझ आया? जो डाई हेलाइड होते हैं वो भी दो टाइप के होते हैं, समझ आया? एक को बोलते हैं जैम डाई हेलाइड, क्या बोलते हैं भाई? जैम डाई हेलाइड, और दूसरे को बोलते हैं विसिनल डाई हेलाइड। क्या बोलते हैं? जैम डाई हेलाइड, और दूसरे को बोलते हैं vicinal dihalide, vicinal dihalide, vicinal dihalide. बहुत आसान है भाई इनको समझना, देखो बहुत अच्छे से पढ़ोगे तो तुम्हें ही बहुत अच्छा लगेगा भाई। देखो भाई, जैम डाई हेलाइड का मतलब क्या है? देखो मेरे पास दो हेलोजन तो है, क्योंकि ये डाई हेलोजन का classification है, दो हेलोजन है, समझ आया? लेकिन वो दोनों हेलोजन, मैंने कहा ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, समझ आया? वो एक ही कार्बन पे चिपके पड़े हैं, ठीक हो गया। तो उनको क्या बोलते हैं? जैम डाई हेलाइड। मतलब दो हेलोजन है और वो सेम कार्बन एटम पे जुड़े हुए हैं, तो उनको क्या बोलते हैं? जैम हेलाइड। अब इनका वैलेंसी पूरी कर लो, कितने हुए?
एक दो तीन, तो ये कितना आ गया चार, बाकी हाइड्रोजन लगा देते हैं ना, वन टू और थ्री। समझ आया? देखो एक वैसी एग्जांपल ले लेते हैं। देखो मेरे पास है सी सी, मैंने यहाँ पे लगाया सी एल, यहाँ पे लगाया सी एल, ठीक हो गया। और ये क्या आया एच, यहाँ पे आया एच, ये आया एच और ये वाला आया एच। तो देखो भाई दोनों हेलोजन एक ही कार्बन पे है, ये वाला सी एल भी और ये वाला सी एल भी इस वाले कार्बन एटम पे है, तो इनको क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं जैम डाई हेलाइड। क्या बोलते हैं, जैम डाई हेलाइड, ठीक हो गया। अब बात करते हैं विसिनल डाई हेलाइड की। मतलब, मतलब दो हेलोजन यहाँ भी है लेकिन वो हेलोजन सेम कार्बन पे ना होकर के अलग अलग कार्बन पे है। मैंने कहा एक ये वाले कार्बन पे है और एक ये वाले कार्बन पे है। अब वैलेंसी पूरी करनी है, दो ऑलरेडी है, दो यहाँ पे और लगा दो, ठीक हो गया। तो इनको बोलते हैं विसिनल डाई हेलाइड। समझ में आया? देखो एग्जाम्पल पढ़ो, एग्जाम्पल पढ़ो, ये आया तुम्हारा एफ, ये वाला आया तुम्हारा एफ, समझ में आया? और बाकी तुम क्या कर दोगे, हाइड्रोजन लगा दोगे वैलेंसी पूरी करने के लिए, ठीक हो गया। तो बताओ भाई, बताओ ये जो दो हेलोजन है वो क्या है, एडजेसेंट कार्बन पे है। होना किस पे चाहिए, एडजेसेंट कार्बन पे, बगल वाले पे होना चाहिए, समझ में आया? एडजेसेंट कार्बन पे, ठीक हो गया। तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं विसिनल डाई हेलाइड। समझ में आया? अगर दो हेलोजन एक दूसरे के एडजेसेंट पोजीशन पे है तो उनको बोलते हैं विसिनल, अगर सेम कार्बन पे है तो उनको बोलते हैं जैम डाई हेलाइड, ठीक हो गया। देखो भाई अगर तीन हेलोजन हुए, समझ आया, तीन हेलोजन हुए तो तीन हेलोजन को क्या बोलेंगे भाई, ट्राई हेलाइड, समझ आया, या ट्राई हेलो एल्केन बोलेंगे, ठीक हो गया। ट्राई हेलाइड में मैं आपको पढ़ाऊंगा C H I three, C H C L three और C H B R three. देख रहे हो तीन हेलोजन है, इसको बोलते हैं आयोडोफॉर्म, एंटीसेप्टिक की तरह यूज किया जाता है। C H C L three इसको बोलते हैं क्लोरोफॉर्म। ये मेडिसिनल केमिस्ट्री में एक बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है भाई, जो आदमी को, जो आदमी को बेहोश करने के लिए यूज किया जाता है। ड्रग का मतलब दवाई होती है, ड्रग का मतलब नशीली चीज नहीं है, याद रखना। एक इंपॉर्टेंट ड्रग है जिससे हम क्या करते हैं, आदमी को बेहोश करते हैं ताकि सिजेरियन करते समय उसको कोई पेन जो है वो फील ना हो भाई। और लास्ट वाला है ब्रोमोफॉर्म, इनको हम डिटेल में देखेंगे भाई। अगर चार हेलोजन हुए, समाया, चार हेलोजन हुए तो उनको क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं टेट्राहेलाइड, समाया। और इसमें एक चीज देखोगे सी सी एल फोर, समाया, इसके बारे में बताऊंगा। जो आग बुझाने वाली गाड़ी होती है ना, वो सी सी एल फोर का यूज करती है, सी सी एल फोर का यूज करती है, याद रखना। उसका एक स्पेसिफिक नाम होता है, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा भाई, ठीक हो गया। तो ये मैंने बोला classification on the behalf of number of halogen atom. तो क्या क्या आया क्लासिफिकेशन, सबसे पहले आया मोनोहेलाइड मतलब एक हेलोजन, फिर आया डाईहेलाइड। डाईहेलाइड के दो फॉर्म थे, एक था जैम डाईहेलाइड, दूसरा था विसिनल डाईहेलाइड। जैम में मतलब दो हेलोजन तो है सेम कार्बन पे, समझ आया, और विसिनल में दो हेलोजन है लेकिन एडजेसेंट कार्बन पे, ठीक हो गया। अगर तीन हुए तो ट्राई हेलाइड, चार हुए तो टेट्रा हेलाइड, समझ आया। लेकिन दो के बाद, दो के बाद जितने भी हेलोजन्स आते हैं हम उनको कैटेगराइज कर देते हैं, यानी कि ट्राई टेट्रा पेंटा जो भी आए मैं उसको क्या बोल देता हूँ, पॉलीहेलाइड। क्या बोल देता हूँ, एक नाम दे दो भाई इसको, क्या दे दो, पॉलीहेलाइड। क्या दे दो, पॉलीहेलाइड, समझ आया। तो ये क्लासिफिकेशन मैंने आपको बताया on the behalf of number of halogen atom, समझ आया। अब दूसरा है डिग्री ऑफ कार्बन एटम, किसकी बात करूंगा, डिग्री ऑफ कार्बन एटम। चलो भाई आगे बढ़ता है डिग्री ऑफ कार्बन एटम पे। अब बात किसकी करनी है, डिग्री ऑफ कार्बन एटम की, डिग्री ऑफ सी एटम की। देखो भाई याद रखना, डिग्री स्टार्ट होती है जीरो से, समझ आया। Zero degree carbon, one degree carbon atom, two degree carbon atom और three degree carbon atom. Zero degree का मतलब क्या होता है, जो Alkyl halide है वो एक कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है, समझ आया, और वो कार्बन किसी और कार्बन से नहीं जुड़ा हुआ है, इसका मतलब इसकी वैलेंसी हाइड्रोजन से पूरी होगी, समझ आया। तो याद रखना ये जो कार्बन है, कार्बन है उसको बोलेंगे जीरो डिग्री, ठीक हो गया। अगर देखो, अगर ये कार्बन एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, मैंने कहा ये कार्बन एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, समझ आया, ये मेरा Alkyl halide है, Alkyl halide जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो कार्बन एक और कार्बन से जुड़ा हुआ है, समझ आया। तो, तो कितने कार्बन से जुड़ा हुआ है, एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, इसका मतलब ये वन डिग्री है, समझ आया। अब वैलेंसी पूरी करो, ये आया एच, ये वाला आया एच, और यहाँ पे क्या आएगा सी एच थ्री। देखो इनको वन डिग्री हेलाइड बोलेंगे on the behalf of degree of carbon atom. तो ये क्या हुआ, ये हुए तुम्हारे जीरो डिग्री हेलाइड। क्या हुए, जीरो डिग्री हेलाइड या जीरो डिग्री हेलो एल्केन। ये क्या हुआ, वन डिग्री हेलाइड, समझ आया, या वन डिग्री हेलो एल्केन, ठीक है। टू डिग्री का मतलब क्या है, जिस कार्बन से हेलोजन जुड़ा हुआ है ना वो कार्बन ऑलरेडी, ऑलरेडी दो कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है, यानी कि सी यहाँ भी लगा दो, सी यहाँ भी लगा दो, ठीक हो गया। तो ये यहाँ पे क्या आएगा सी एच थ्री, यहाँ पे क्या आएगा सी एच थ्री, और इस पे क्या आ जाएगा एच। तो दो कार्बन से जुड़ा हुआ है तो इस वाले कार्बन की डिग्री क्या हो जाएगी, two degree, two degree halide बोल सकते हैं इसको, समझ आया। कार्बन दो डिग्री का है तो हेलाइड भी क्या आ जाएगा, टू डिग्री हेलाइड। अगर थ्री की बात करता हूं तो आप लोग तो भली बात ही समझ गए हो कि जो हेलोजन है वो उस कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है जो ऑलरेडी तीन कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है, समझ आया। तीन कार्बन एटम से क्या है भाई, जुड़ा हुआ है, तो ये क्या आएगा, थ्री डिग्री Alkyl halide या थ्री डिग्री हेलाइड।
होप आप लोगों को ये अच्छे से समझ में आ गया होगा भाई। डिग्री ऑफ कार्बन एटम देखना है और उसी के बिहाफ पे सेम बोल देना। अगर जीरो डिग्री का कार्बन एटम होगा तो जीरो डिग्री हैलाइड हो जाएगा, वन डिग्री का तो one degree halide, two degree होगा तो two degree halide, three degree होगा तो थ्री डिग्री हैलाइड। समझ आया? अब देखो, अब देखो एक एग्जांपल ले लेते हैं ताकि आपको पूरा क्लियर हो जाए भाई, ठीक हो गया। देखो मेरे पास है C S three single bond C, C S three H single bond C S two और क्या है एक्स, देन एक है C S three single bond C single bond C S three single bond C single bond X और ये सी एस थ्री और ये वाला क्या है एच। बताओ भाई, अब बताओ कौन सा डिग्री का हैलाइड है, पहचानना है तुम्हें। तो देखो कंफ्यूज मत होना, कंफ्यूज मत होना, बहुत आसानी से समझाऊंगा। देखो ये मेरा Alkyl halide है, समझ आया, ये डायरेक्ट इस कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है और ये कार्बन एक कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है। अब भले ही ये आगे कितने भी कार्बन से जुड़े, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये कार्बन क्या कर रहा है मुझे उससे फर्क पड़ता है। ये जो कार्बन है वो एक कार्बन इससे जुड़ा हुआ है, समझ आया। तो ये वाले जो कार्बन है उसकी डिग्री वन डिग्री होगी और इसको क्या बोलेंगे, वन डिग्री हैलाइड। समझ आया? याद रखना गलती से थ्री डिग्री हैलाइड मत लिख लेना। दूसरा देखो भाई, याद रखना ये है तुम्हारा एक्स, समझ आया, हेलोजन, ठीक है। इससे जुड़ने वाला जो कार्बन है ये, समझ आया। अब ये कितने कार्बन से जुड़ा हुआ है इससे डिग्री बनेगी। तो कितने कार्बन से जुड़ा हुआ है, एक और दो, समझ आया। आगे वाले मतलब मैं इसकी और इसकी बात नहीं कर रहा हूं कि ये कितने से जुड़े हुए हैं, मुझे तो फर्क पड़ता है कि ये कितने से जुड़ा हुआ है। तो ये कितने से जुड़ा हुआ है, दो से जुड़ा हुआ है। तो ये क्या आ जाएगा, टू डिग्री हैलाइड आ जाएगा, टू डिग्री हैलाइड आ जाएगा भाई, ठीक हो गया। तो होप आप लोगों को ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा भाई, समझ आया। तो अगला जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे classification on the behalf of, on the behalf of hybridization. किसका, on the behalf of hybridization. तो देखो भाई अब किसकी बात आती है, हाइब्रिडाइजेशन की बात आती है। किसकी बात आती है, हाइब्रिडाइजेशन की, ठीक हो गया। तो देखो भाई हाइब्रिडाइजेशन के बिहाफ पे क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हैं वो देखो भाई। देखो भाई सबसे पहले आता है एलाइलिक हैलाइड। क्या आता है, एलाइलिक हैलाइड। और दूसरा आता है बेंजाइलिक हैलाइड, बेंजाइलिक हैलाइड। अगला आता है विनाइलिक हैलाइड, विनाइलिक हैलाइड।
और उसके बाद आता है एराइलिक हैलाइड, एराइल हैलाइड बोल देता हूँ, एराइलिक या एराइलिक हैलाइड या एराइल हैलाइड भी बोल देता हूँ, ठीक हो गया। अब देखो भाई, अब देखो बहुत ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट दिखाने जा रहा हूँ भाई, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनो इसे, ध्यान से देखो। एलाइलिक HALIDES क्या होता है, देखो याद रखना, जो हेलोजन है ऐसे कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है, ठीक हो गया, ऐसे कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है जो क्या है, खुद C H two double bond C H two type के सिस्टम से जुड़ा हुआ है, इस तरह से, समझ आया ये वाला। तो यानी कि हेलोजन एक कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है और वो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन से उसके बाद सब्सिक्वेंटली ऐड है, ठीक हो गया। तो याद रखना, अब इसको करो H और ये वाला करो H, ठीक हो गया। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालना बताया था, बताओ hybridization sigma bond plus lone pair, carbon पे लोन पेयर है नहीं, चार बॉन्ड बना रहा है, तो यानी कि sp3 hybridisation, ठीक हो गया। तो याद रखना जो एलाइलिक HALIDES होते हैं उसमें क्या होता है, जो हेलोजन होता है वो sp3 carbon atom से जुड़ा हुआ होता है, ठीक हो गया। सब्सिक्वेंटली जो carbon double bond carbon type की मोइटी से ऐड होता है इसको बोलते हैं एलाइलिक हैलाइड। तो देखो भाई बेंजाइलिक हैलाइड क्या होता है, so simple, so simple. Similarly जो हेलोजन है वो कार्बन से जुड़ा हुआ है, ठीक हो गया, और ये जो कार्बन है उसके बाद बेंजीन टाइप के सिस्टम से जुड़ी हुई है, बेंजीन टाइप के सिस्टम से क्या हुई है, जुड़ी हुई है, ठीक हो गया। इस पे वैलेंसी पूरी करो, ठीक हो गया। तो यानी कि, यानी कि ये वाला जो कार्बन है तुम्हारा क्या है, sp3 carbon है, ठीक हो गया। तो हेलोजन तुम्हारे sp3 carbon से जुड़ा हुआ है और वो कार्बन तुम्हारे बेंजीन रिंग से जुड़ा हुआ होगा, तो उसको बोलते हैं बेंजाइलिक हैलाइड। क्या बोलते हैं, बेंजाइलिक। तुम्हारे पास हेलोजन है, वो हेलोजन sp3 carbon atom से जुड़ा हुआ है और वो ऐसे सिस्टम से जुड़ा हुआ है जो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन के फ्रेम में आता है, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन के सिस्टम से जुड़ा हुआ है, उसको बोलते हैं एलाइलिक हैलाइड, ठीक हो गया। बहुत इंटरेस्टिंग चीज मैंने आपको बता दी। दूसरा क्या होता है, विनाइल हैलाइड क्या होता है, विनाइल हैलाइड यानी कि जो तुम्हारा हेलोजन है समाया वो directly sp2 hybridise carbon atom से जुड़ा हुआ होगा, यानी कि C double bond C type का सिस्टम। ये H2 आ गया और एक H यहाँ पे आ गया, तो यानी कि अगर इसका अगर हाइब्रिडाइजेशन निकालो तो कितने बॉन्ड पेयर है, एक, दो और तीन। पाई बॉन्ड को हाइब्रिडाइजेशन में मत गिनना, तीन का मतलब कितना होता है sp2, sp2 समाया। तो यानी कि अगर तुम्हारा हेलोजन, तुम्हारा हेलोजन डायरेक्ट sp2 वाले सिस्टम से जुड़ा हुआ है तो उसको बोलते हैं विनाइल हैलाइड। क्या बोलते हैं, विनाइल हैलाइड, ठीक हो गया, ठीक है। अगर तुम्हारे पास है C H two double bond C H C L, तो इसका नाम क्या होगा, इसको बोलते हैं विनाइल क्लोराइड।
विनाइल क्लोराइड, ठीक हो गया। अब एराइल हैलाइड क्या होते हैं? इसका मतलब जैसे बेंजाइल हैलाइड थे सेम एराइल हैलाइड भी होंगे। समझ आया? एराइल का मतलब भाई एरोमेटिक से बन रहा है, तो दिमाग में ले आओ, दिमाग में ले आओ, तुम्हारा हेलोजन डायरेक्ट बेंजीन रिंग से जुड़ रहा है, डायरेक्ट बेंजीन रिंग से जुड़ रहा है। समझ आया? क्योंकि बेंजीन रिंग में हर जगह यहाँ पे हाइड्रोजन होता है, इसने एक हाइड्रोजन को रिप्लेस किया और इसकी जगह ऐड हो गया, ठीक हो गया। तो इसको क्या बोलते हैं? एराइलिक हैलाइड। यानी कि अगर तुम्हारा हेलोजन, अगर तुम्हारा हेलोजन डायरेक्ट बेंजीन रिंग से जुड़ा हुआ है तो उसको बोलते हैं एराइल हैलाइड, ठीक हो गया। एक बार देखो, एक बार देखो, पहचानना कैसे है, पहचानना कैसे है, कैसे पता चलेगा कि एलाइलिक हैलाइड है? तुम्हारे पास क्या है, तुम्हारे पास क्या है, तुम्हारे पास है हेलोजन, समझ आया? वो हेलोजन sp3 कार्बन से जुड़ा हुआ है और वो sp3 कार्बन जो है वो C double bond C, carbon double bond carbon वाले सिस्टम से जुड़ा हुआ है, तो उसको बोलता है एलाइलिक हैलाइड। क्या होता है? Allylic halide. अब देखो बेंजाइलिक हैलाइड का मतलब क्या होता है? तुम्हारे पास हेलोजन है, समाया, वो sp3 कार्बन एटम से जुड़ रखा है ये वाला, लेकिन वो आगे carbon double bond carbon carbon से ना जुड़ करके वो एक बेंजीन वाले फ्रेम से जुड़ रखा है, तो उसको बोलते हैं बेंजाइलिक हैलाइड। समाया, इसका मतलब कार्बन जो डबल बॉन्ड वाले सिस्टम है, चाहे मैं इसकी बात करूं चाहे इसकी बात करूं, समाया, उनके बीच में एक कार्बन है, एक मीडिएटर का काम कर रहा है sp3, समाया। देन उसके बाद ये हेलोजन जुड़ा हुआ है, या तो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन जुड़ सकता है या क्या जुड़ सकता है, बेंजीन रिंग जुड़ सकती है। बेंजीन रिंग जुड़ेगी तो उसको क्या बोलेंगे, बेंजाइलिक हैलाइड, और अगर ये डबल बॉन्ड जुड़ेगा तो उसको क्या बोलेंगे, एलाइलिक हैलाइड, ठीक हो गया। अब देखो विनाइलिक का मतलब क्या होता है, ये जो हेलोजन है वो direct C double bond C से जुड़ा हुआ है और डायरेक्ट बेंजीन रिंग से जुड़ा हुआ होगा तो उसको क्या बोलेंगे, एराइलिक हैलाइड, ठीक हो गया। अगर बीच में एक मीडिएटर कार्बन आया, हेलोजन और उस डबल बॉन्ड या बेंजीन वाले फ्रेम के बीच में एक मीडिएटर कार्बन आया, तो क्या सिस्टम बनेगा, एलाइलिक या बेंजाइलिक बनेगा। लेकिन अगर हेलोजन डायरेक्ट डबल बॉन्ड वाले से जुड़ रहा है या डायरेक्ट बेंजीन से जुड़ रहा है, समाया, तो क्या सिस्टम बनेगा, विनाइलिक या एराइलिक, ठीक है भाई। होप मैंने आप लोगों के कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया होगा भाई, समाया, आप लोगों को कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, happy learning.